भाई साहब अगर ये फीचर YouTube ने अपने YouTube app में डाल दिया ना तो भाई यूट्यूबर्स की तो वाट लगना पक्का है। भाई क्या हो रहा है ये सब कुछ, ओ नो। हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting and most important video. और आज आपके लिए लेके आया हूं 10 बढ़िया open source application. वीडियो पूरा एंड तक देखना, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना, काफी तगड़ा कंटेंट यहाँ पे मिलते जाएगा। और हाँ, वीडियो के एंड तक के बने रहो, एक बढ़िया सी वेबसाइट भी आखिरी में सजेस्ट करूंगा जो कि काफी ज्यादा यूजफुल रहेगी, लिटरली बता रहा हूँ, बहुत काम की रहेगी। ठीक है, तो चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पहले एप्लीकेशन की। तो यहाँ पर ये जो पहला एप्लीकेशन देख पा रहे हो इसका नाम है रश। ठीक है, ये एक लिरिक्स एप्लीकेशन है। बेसिकली यहाँ पर आप जो भी सॉन्ग चाहिए उसको आप सर्च कर सकते हो सिंपली, और सर्च करने के बाद उसका जो लिरिक्स है वो यहाँ से आप जो है सेव कर पाओगे। बहुत ही बढ़िया यहाँ पर देखने को मिलता है, आप लिरिक्स जो है पूरा एक्सेस कर पाओगे, सेव कर पाओगे। और सबसे अच्छी बात, मैं और एक बात बताना चाहता हूँ आपको, यहाँ पर जो है अगर आप सेटिंग्स में जाओगे तो यहाँ पर और एक चीज़ इंटरेस्टिंग मिलती है, बैच डाउनलोड लिरिक्स करके। तो इसमें जो है आप जो भी सॉन्ग्स आपके पास लोकली है उनका भी आप लिरिक्स निकाल सकते हो। उसके बाद लुक एंड फील जो होता है यहाँ पर आप चाहो तो चेंज कर पाओगे, तो ये चीज़ें देख लेना बाद में। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर, जो कि पर्सनली मेरे को ज़्यादा अच्छी लगी, वो है ईजी वाटर मार्क। ठीक है, ये जो एप्लीकेशन देख रहे हो यहाँ पर करना क्या है, इस एप्लीकेशन को ओपन करूँगे, चूज इमेज पे टैप करूंगा, यहाँ पर इसको मैं क्लिक करूंगा, जो इमेज पे आपको वाटर मार्क लगाना है वो लगा सकते हो। इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है ना, कोई एड्स नहीं है, कुछ नहीं है, डेवलपर ने काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन बनाया है। यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स जो है हमको दिए हैं डेवलपर्स ने, मतलब यहाँ पे कोई भी टेक्स्ट आप लिख सकते हो और उस टेक्स्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हो, साइज चेंज कर सकते हो, स्टाइल चेंज कर सकते हो, फीका चाहिए तो फीका, गाढ़ा चाहिए तो गाढ़ा, कलर्स वगैरह सब यहाँ पर हर चीज़ आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, लेआउट वगैरह हर चीज़ मिलेगी। उसके बाद आप इसको आराम से सेव भी कर सकते हो। ठीक है, जो क्वालिटी है वो भी सेट कर पाओगे। उसके बाद फॉर्मेट भी आप चेंज कर सकते हो, थोड़ा हाई क्वालिटी में PNG में भी ले सकते हो। ठीक है, कोई भी यहाँ पर जो है ऐड नहीं आएगा, अच्छा रहेगा, डेवलपर ने काफ़ी अच्छा ऑप्शन दिया है, ट्राई करो इस एप्लीकेशन को। बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर। ये एजुकेशनल पर्पस के लिए बता रहा हूँ, ये है फेटकैम। एप्लीकेशन का नाम है फेटकैम। अब ये एप्लीकेशन वर्क कैसे करता है, ये एक बैकग्राउंड वीडियो रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन जैसा आप इसको समझ सकते हो। As a open source, as a educational purpose मैं आपको इसको बता रहा हूँ। इसमें क्या होता है कि सपोज एग्जाम्पल पर्पस यहाँ पर हम वीडियो को ऑन कर देंगे, मतलब फॉर एग्जाम्पल पर्पस मैं यहाँ पे बैक कैमरा जो है इसका ऑन करता हूँ, फ्रंट कैमरा ऑन नहीं करना चाहता हूँ, फ्रंट और बैक दोनों भी कर सकता हूँ। मैं ये स्टार्ट कर दिया। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो देख पा रहा हूँ बैक कैमरा ऑन है और ये बैकग्राउंड में रन कर रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर एक डॉट है, एंड्रॉइड की सिक्योरिटी आपको पता ही हो, यहाँ पर एक डॉट है। अब आप दूसरा एप्लीकेशन कुछ भी यूज़ करो अपने मन से, कोई भी काम करो, यहाँ पे बैकग्राउंड में रिकॉर्डिंग चल रही है विदाउट आप जो है कैमरा को ओपन करें, विदाउट उस कैमरा को रनिंग में रखें, यहाँ पर सब चीज़ें हो रही है। उसके बाद जो है यहाँ पर आप जो है सारी चीज़ें यहाँ पे सेव कर लोगे। स्टॉप पे मैं टैप करूँगा, टैप करने के बाद यहाँ पर हम वीडियोज़ पे आएंगे तो देखो यहाँ पर जो है वीडियो आपका जो है सेव हो जाएगा। इस तरह से फ्रंट बैक दोनों भी कर सकते हो और भी अपग्रेड ऑप्शंस आने वाले हैं। ठीक है, ये एज अ एजुकेशनल पर्पस मैंने एप्लीकेशन बताया है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर। ये जो है एक वीडियो प्लेयर एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा, इसका नाम है MPV ठीक है, अब ये एप्लीकेशन का फंडा क्या है ना, बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, open source है पहली बात तो, और यहाँ पर काफ़ी तगड़े फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। मैं इसका वॉल्यूम कम कर देता हूँ। वॉल्यूम कम करने के बाद यहाँ पर ये मेरा वीडियो रन कर रहा हूँ। यहाँ पे ऑप्शंस देख सकते हो, बहुत ही तगड़े ऑप्शंस है। और यहाँ पे वॉल्यूम को आप डबल भी कर सकते हो, मतलब नॉर्मली यहाँ पर जैसे यहाँ तक हम यहाँ तक देखिए, उसके बाद देख सकते हो
सॉल्यूशन बताऊंगा, प्रैक्टिकली करके दिखाने वाला हूँ। और एक इंपॉर्टेंट बात, आपको प्रॉब्लम्स डिफरेंट डिफरेंट आ सकती है, लाइक किसी का अगर हार्ड डिस्क इंटरनली।
जैसे कि आपने देखा, मतलब यहाँ पर जो है काफ़ी सारे तगड़े ऑप्शंस है। सेटिंग्स में वगैरह जा सकते हो यहाँ पर, और यहाँ पर जो साउंड वगैरह होता है, ट्रैक वगैरह हर चीज़ है यहाँ पर, जूम लेंस वगैरह बहुत सारे ऑप्शंस है। डेफिनेटली चेकआउट करना, बहुत ही कमाल का वीडियो प्लेयर है। अगर आप लोकली अपने सॉन्ग्स वगैरह जो है या फिर बोलो जो भी वीडियोस वगैरह देखते हो वो यहाँ से देख सकते हो। और यहाँ पे स्ट्रीम का भी ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे लिंक पेस्ट करो, यहाँ पे स्ट्रीम भी आप कर सकते हो। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग और बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, डेफिनेटली ट्राई करना, बढ़िया open source एप्लीकेशन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर। ये एप्लीकेशन के बारे में I guess आपको पता होगा, मटीरियल फोटो विजिट। यहाँ पर बेसिकली क्या है कि आपको बहुत सारे ढेर सारे विजिट्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे टैप करता हूँ तो देखो यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स के विजिट्स है, और इन विजिट्स को जो है आप ऐड कर सकते हो, अपनी फोटो वगैरह ऐड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल बस यहाँ पे ऐड स्क्रीन पे कोई भी विजिट लगा सकते हो। पिकअप फोटोज़ पे मैं टैप करता हूँ, ये मैंने क्लिक करा, ऐड करा, और यहाँ पर जो है जो विजिट आपको पसंद है वो विजिट आप यहाँ पे लगा पाओगे। बहुत ही कमाल का जो है यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जैसे कि मैंने लगाया है, मेरे को बहुत पसंद आया, आप भी ट्राई कर सकते हो। बात करते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में, ये है नथिंग के। गाइज ये एप्लीकेशन बिल्कुल यहाँ पर नथिंग का इंटरफेस आपको देखते हुए मिल जाएगा, मतलब यहाँ पे लुक्स फील वगैरह पूरा नथिंग का आपको देखने को मिलेगा। बट ये एप्लीकेशन नथिंग का नहीं है, ये एप्लीकेशन एक इंडिपेंडेंट डेवलपर का है जिसने इसको बनाया है। एक्चुअली एप्लीकेशन है क्या, इस एप्लीकेशन में जो है आप पासवर्ड जनरेट कर सकते हो, अपने पासवर्ड्स को सेव भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल प्लस पे टैप करता हूँ और यहाँ पर जो है जिसका पासवर्ड आपको सेव करना है FB, यहाँ पे लिख देते हैं SAI1234 जो भी XYZ add कर दिया, और ये इस तरह से आपका ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो काफ़ी सही है। आपका पासवर्ड वीक है या स्ट्रांग है वो चीज़ भी यहाँ पर आप देख सकते हो। जैसे कि एडिट पे टैप करता हूँ तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो, मतलब पासवर्ड और कॉम्प्लिकेटेड करूंगा तो ग्रीन होगा और रेड होगा कब, जब आपका पासवर्ड वीक होगा, समझे। तो इस तरह से आप चीज़ें कर सकते हो। उसके बाद पासवर्ड को यहाँ पे आप जनरेट कर सकते हो। आप जनरेट कैसे करना है, जैसे कि आप यहाँ पर जैसे ही आप ओपन करते हो ना, पहले तो आपको पिन पूछेगा जो कि आपको डालना पड़ेगा, ओके, और पिन आप अपने मन से जो चाहो वो रख सकते हो। इस पर टैप करोगे तो आपका पासवर्ड वाला सेक्शन ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं तो यहाँ पर आप जो है पासवर्ड बना भी सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे आप पासवर्ड जनरेटर ऑप्शन है, मैं इनको इनेबल करता हूँ तो पासवर्ड्स में क्या क्या कैरेक्टर्स डालनी है, यहाँ पर कितना लंबा पासवर्ड रखना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेगी। ये कॉपी करो और जहाँ पे आपको यूज़ करना है वहाँ यूज़ कर सकते हो। बहुत बढ़िया है इसका लुक, बिल्कुल मतलब नथिंग वाला है, बट ये नथिंग नहीं है, नथिंग ने नहीं बनाया, नथिंग से कोई लेना देना नहीं है, ये एक इंडिपेंडेंट डेवलपर ने बनाया है, काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर। ये एक म्यूजिक एक रिंगटोन एप्लीकेशन आप समझ सकते हो। इसमें आप रिंगटोन बना सकते हो। आपको सिंपली जो है यहाँ से आप जो भी म्यूज़िक है, जो भी सॉन्ग या जो भी है जिसका आपको रिंगटोन बनाना है, उस सॉन्ग को आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप जो है उसको कट करके रिंगटोन में कन्वर्ट कर सकते हो। सबसे अच्छी बात, कोई एड्स नहीं रहेंगी। सबसे अच्छी बात यही है, क्योंकि बहुत से एप्लीकेशंस अवेलेबल है प्ले स्टोर पे, पर सब में ऐड दिखता है और मज़ा नहीं आएगा उसमें। और ये एक open source clean application आपको रिंगटोन वाला देखने को मिल जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर। इसका नाम जो है आपको देखने को मिलेगा रिकॉर्ड मास्टर, आप बोल सकते हो इस एप्लीकेशन का नाम है। यहाँ पर जो है आपका जैसे गूगल रिकॉर्डर ऑप्शन रहता है, वॉइस रिकॉर्डर, ये भी कुछ वैसा ही रहेगा, बट ये एक open source है और इसके लुक्स वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे और बढ़िया रहेंगी। जैसे कि आप देख पा रहे हो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। तो ये एक रिकॉर्डर ऑप्शन है, ट्राई कर सकते हो, open source है। बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर, जो कि पर्सनली मेरे को बहुत तगड़ा लगा है। और ये एप्लीकेशन जो है, मतलब ये जो फीचर है, अगर ये यूट्यूब में आया तो यूट्यूबर्स की वाट लग सकती है। तो इस एप्लीकेशन का नाम है समरी एक्सपेंसिव, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन में होता क्या है, सिंपल है बहुत। आपको जो है अपना यूट्यूब ओपन कर लेना है, या फिर जो भी वीडियो आप देखते हो, एग्जाम्पल पर्पस मैं यहाँ पे आ जाता हूँ मेरे ही चैनल पे, ठीक है, दूसरे का चैनल पे नहीं जाते हैं वरना कॉपीराइट फॉपीराइट का बड़ा दिक्कत होता है। और यहाँ पर मैं ये वाले वीडियो को करता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद उसका लिंक सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। क्या कर देंगे, पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे शॉर्ट, मिडल, लॉन्ग। देखो अब इस एप्लीकेशन का काम क्या है बताता हूँ। अब यहाँ पे मैंने शॉर्ट सेलेक्ट करा, राइट पे टैप करा, अब देखो कमाल देखना क्या होगा। तो ये एप्लीकेशन जो है एक समरी निकाल के देगा पर्टिकुलर वीडियो का। एग्जाम्पल पर्पस मैंने जो वीडियो बनाया था उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या कवर कर रहे हैं शॉर्ट में बता देगा। यहाँ पे शॉर्ट में रहा हो तो शॉर्ट में, लॉन्ग में चाहिए तो लॉन्ग में, मतलब लंबा सा खींच के आपको देखना है तो देख सकते हो। मैंने शॉर्ट में रखा है। मैंने क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस वीडियो में कवर करे सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में बता रहा है। और एक्चुअली मैंने जो कवर करा है ना वही चीज़ें इसने यहाँ पे बताया है, ठीक है। तो आप इस तरह से जो है पूरा वीडियो, अगर लंबा वीडियो होगा वो देखने से बेटर है कि सीरियसली यहाँ पे शॉर्ट में आप जो है पूरा चेकआउट कर सकते हो उसका, ओके। और इसका कॉपी कर सकते हो, लिंक बना सकते हो, और यहाँ पर पढ़ के बोले तो वो पढ़ के भी सुना देगी, ठीक है।
How to troubleshoot and potentially fix common hard disk problems.
हाँ हाँ, डिस्क डिस्क फिक्स फिक्स, क्या भाई तुम लोग मेरा वाट लगाओगे, ठीक है। तो अगर ये फीचर यूट्यूब ने ला दिया ना अपने यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में या फिर कहीं पे भी, तो क्रिएटर का नुकसान डेफिनेटली होगा। वो वीडियो पूरा देखने से पहले ही यहाँ से इस तरह से शॉर्ट में निकाल लेंगे, ठीक है। अच्छा भी फीचर है, जो बकचोदी करता है, ठीक से वीडियोस नहीं बनाता है, कुछ भी अंड संड बात करता है, उसके लिए तो ये बढ़िया रहेगा। बट जो प्रॉपरली एक्सप्लेन करके छोटी छोटी बातें भी ध्यान से मेहनत करके बनाता है तो उसके लिए थोड़ा नुकसान वाली बात है। एनीवेज, एप्लीकेशन को सेटअप करना पड़ता है, कैसे करना पड़ता है वो बताता हूँ। देखो सबसे पहले क्लियर कर देता हूँ। एप्लीकेशन ओपन करोगे तो इस तरह देखने को मिलेगा प्लेन। यहाँ पे आपको वीडियो का जो लिंक है वो पेस्ट करना पड़ता है, बट यहाँ पे सेटिंग्स में आना पड़ेगा। सेटिंग्स में आके यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा एआई प्रोवाइडर। तो यहाँ पे आपको जिस एआई प्रोवाइडर का यूज़ करना है उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। मैंने जेमिनाई सिलेक्ट करा है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको पूछेगा एपीआई की, set सेट API की बोलेगा, तो यहाँ पे API की आपको पेस्ट करना पड़ेगा। API की कैसे निकालोगे, गूगल करो, यहाँ पे आपको aistudio.google.com पे टैप करना है। उसके बाद ये देखो गूगल AI studio पे टैप करना है, इस वेबसाइट पे आना है। इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको करना है क्रिएट API की पे टैप करना पड़ेगा। इस पे टैप करोगे, नेम डालो, कौन सा API, कोई भी नेम रैंडम से डाल दो, XYZ14 इसका होना चाहिए। और यहाँ पर सिलेक्ट क्लाउड प्रोजेक्ट, आपको क्रिएट प्रोजेक्ट पे टैप करना है। और यहाँ पर जो है आप नाम दे दो XYZ123। Okay, उसके बाद क्रिएट प्रोजेक्ट पे टैप कर देंगे। मतलब एक प्रोजेक्ट का नाम दे दो कोई भी, हमें की से मतलब है, बाकी प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट का नाम क्या ही करना है, ठीक है। तो ये की जनरेट कर देगा, देखो यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद क्रिएट की पे आप जो है टैप करोगे सेकेंड टाइम। क्रिएट की पे टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक की बन के रेडी हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो XYZ123 मैंने जो बनाया था, ये देखो की, ये प्रोजेक्ट का नाम बनाया, की कहाँ मिलेगी, ये देखो की यहाँ पर है। और इसको कॉपी करने के लिए यहाँ पे टैप करोगे, ये कॉपी वाले सेक्शन पे की कॉपी हो चुकी है। ये मैंने पहले बनाया था, ये फ्री टायर का जो है हमको देखने को मिल रहा है। कॉपी करने के बाद इसको सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर दोगे, that's it. ये देखो यहाँ पे पेस्ट कर दोगे, उसके बाद ओके कर देंगे और की सेट हो जाएगा, that's it. अब यहाँ पर आपको मॉडल सिलेक्ट करना है तो कर सकते हो, मैंने फर्स्ट ही सिलेक्ट करा है जेमिनी 2.0 फ्लैश, उससे काम हो जा रहा है। और बस उसके बाद क्या करना है, ओके करो और यहाँ पे जो भी आपको लिंक डालना है वो डालो और उसका जो है एक समरी निकाल सकते हो कोई भी वीडियो का। तो काफ़ी यूजफुल है, बहुत ही तगड़ा वाला ये एप्लीकेशन मेरे को लगा है, डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। बढ़ते हैं नेक्स्ट लास्ट एप्लीकेशन के ऊपर। अब ये एक लॉन्चर है जो कि सिंपल बेस लॉन्चर है एकदम, जिनका मतलब कुछ भी हेवी नहीं रहेगा, एकदम सादा सिंपल लॉन्चर। कविस तो नाम है इसको, अगर मैंने प्रोनाउंस में कुछ गलती करी होगी तो I am sorry, ठीक है। तो ये लॉन्चर कुछ इस तरह देखने को मिलेगा जैसे सेटअप करोगे। अगर इसको मैं ऊपर करता हूँ तो वेदर देखने को मिलेगा और नीचे करूँगा तो ये देखो ऐप्स वगैरह आप देखने को मिल जाती है। काफ़ी कमाल का लगता है, बढ़िया। वैसे सर्च का ऑप्शन वगैरह यहाँ पे देखने को मिलेगा और काफ़ी बढ़िया लगा है मुझे, तो डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो उस मतलब वो वाले लॉन्चर को। बढ़ते हैं अभी नेक्स्ट लास्ट, जो कि मैंने बोला था एक वेबसाइट के बारे में, जो कि एक open source वेबसाइट है और इसके ऊपर जो है काफ़ी कमाल की चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। चलो मैं आपको दिखाता हूँ वो वेबसाइट। तो यहाँ पे आ जाते हैं क्रोम के ऊपर। तो ये वेबसाइट का नाम है cobalt.tools। यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पर ऑडियो वीडियो फोटो जो है आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे एड्स नहीं रहेगी और सबसे इंपॉर्टेंट बात, कोई ट्रैकर्स नहीं रहेंगी, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, डेफिनेटली ट्राई करना। अब फॉर एग्जाम्पल पर्पस कुछ लोग इंस्टाग्राम की रील्स डाउनलोड करते हैं, लेकिन डाउनलोड करने के लिए किसी वेबसाइट पे जाते हैं जहाँ पे एड्स वगैरह आते हैं और बड़े दिक्कत होता है और ट्रैकर्स भी होते हैं और आपका डेटा भी कहीं ना कहीं लीक वाले का प्रॉब्लम रहता है। तो यहाँ पे शेयर पे टैप करूँगा, ये मेरी फ़ोटो है। शेयर पे टैप करने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको उस पेस्ट कर दोगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे ऑटो पे रहने देना है, ऑडियो चाहिए तो ऑडियो, मैं ऑडियो थोड़ी डाउनलोड कर रहा हूँ, पोस्ट है, वीडियो फोटो है, यहाँ पे टैप करूँगा और उसके बाद यहाँ पे जो है आपको ईजिली जो है यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो इस तरह से, ठीक है। तो काफ़ी कमाल का है, कोई मतलब सिर्फ वन क्लिक में काम हो रहा है और कोई भी यहाँ पे ट्रैकर्स नहीं, कुछ नहीं। बाकी प्राइवेसी पॉलिसीज़ वगैरह आप पढ़ सकते हो, एज ए एजुकेशनल पर्पस आप इसको यूज़ करना, ठीक है। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करो यार।
बहुत मेहनत लगती है और आप प्लीज़ सपोर्ट दिखाओ, मैं काफ़ी अच्छा कंटेंट आगे आपके लिए लाने की पूरी कोशिश करते ही रहूँगा और करते ही रहूँगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you guys, good bye, take care. Hype का बटन दबा देना प्लीज़ और लाइक भी कर देना। बाय।